हेलो गुड इवनिंग सभी को। मैं आपका दोस्त Mukesh Mistri online agriculture course में स्वागत है। दोस्तों, आज हम जो rural agriculture extension officer है, उसके syllabus या पैटर्न के बारे में डिस्कशन करेंगे। और जो syllabus है, ये 2000 जो सत्रह में जो वैकेंसी निकल था, उसी का syllabus है, ठीक है? क्योंकि आने वाले जो syllabus होंगे मैक्सिमम आपका इसी पैटर्न में होंगे, थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है, ठीक है? क्योंकि पहले आपका फोर्थ एडिशन था, अभी फिफ्थ एडिशन हो गया, तो थोड़ा बहुत syllabus में चेंजेस आएगा, बाकी मैक्सिमम चीज़ आपका यही रहेगा, ठीक है? तो आपको एक अंदाज हो जाएगा था कि, कि इस प्रकार के पैटर्न आपको पूछा जा सकता है। तो चलिए आज का जो सेशन है उसको स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक करना है, जिससे मेरे इसी तरह के आने वाले हर हेल्पफुल नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज का वीडियो को स्टार्ट करते हैं और लाइक ज़रूर कर लेना, जिससे मुझे भी मोटिवेशन मिलता है कि मैं जो आप लोगों के लिए बना रहा हूँ वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है कि नहीं, ठीक है। तो तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सा सब्जेक्ट से आपका क्वेश्चन पूछा गया था और कितना कितना क्वेश्चन आपका पूछा गया था, ठीक है। तो सबसे पहला आपका जो था उसमें जनरल एग्रीकल्चर था, ठीक है, जिसमें से आपका पंद्रह क्वेश्चन पूछा गया था। एग्रोनॉमी से पंद्रह क्वेश्चन पूछा गया था। वाटर मैनेजमेंट से आपका दस क्वेश्चन पूछा गया था। Agriculture meteorology and crop physiology से आपका दस नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। एंटोमोलॉजी एंड पैथोलॉजी से दस क्वेश्चन पूछा गया था। सॉयल साइंस से आपका दस नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक। आगे देखते हैं, आगे आपका जेनेटिक एंड प्लांट ब्रीडिंग, ठीक है, जो आपका जेनेटिक और प्लांट ब्रीडिंग है उसमें से दस क्वेश्चन पूछा गया था। Extension education and agriculture extension से दस क्वेश्चन पूछा गया था। इकोनॉमी से दस क्वेश्चन पूछा गया था। Then आगे basic concept of livestock and pisciculture, ठीक है, इसमें syllabus में तो दिया था बट इसमें आपका एक भी क्वेश्चन पूछा नहीं गया था, ठीक। आगे बात करें हॉर्टिकल्चर, उसमें से आपका थर्टी क्वेश्चन पूछा गया था। बायोकेमिस्ट्री से आपका दस क्वेश्चन पूछा गया था और एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग से आपका दस क्वेश्चन पूछा गया था। तो टोटल जो आपका था वन फिफ्टी क्वेश्चन था, ठीक है, ये आपका पूछा गया था दो हज़ार सत्रह के जो syllabus है उसके हिसाब से, ठीक है। तो चलिए अब हम एक एक जो आपका पॉइंट है उसको डिस्कशन करेंगे कि उसके अंदर कौन कौन सा पॉइंट से क्वेश्चन पूछा गया था। तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते आगे।
तो सबसे पहले हम देखेंगे जो आपका जो अभी जो बता एक एक पॉइंट करके बताएंगे, ठीक है। पहले जनरल एग्रीकल्चर कौन कौन सा टॉपिक था, ठीक है। और वीडियो थोड़ा लॉन्ग हुआ क्योंकि आपका जो syllabus है बहुत ही थोड़ा लंबा टाइप का है, आपको समझ में ही आ रहा है कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम है तो syllabus तो लंबा होगा, तो वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, ठीक है। फिर भी हम कोशिश करेंगे पंद्रह बीस मिनट में कंप्लीट करने के लिए, थोड़ा जल्दी जल्दी। तो पहले जो आपका जनरल एग्री का उसमें से पंद्रह क्वेश्चन पूछा गया था, आपको मैंने ऊपर में बता दिया हूँ, ठीक है। अब बस डिस्कशन करते हैं उसके अंदर क्या क्या आपको पढ़ना है। History of agriculture development, agriculture related revolution, area, production, productivity of different crops, fertilizer consumption, irrigation in India and Chhattisgarh, national and international agriculture research organisation in India and Chhattisgarh. मतलब ये जो पॉइंट है इतना में से आपका जनरल एग्रीकल्चर से पूछा जाता है कि उसका हिस्टोरी कैसा है, डेवलपमेंट कैसे कैसे हुआ है, जितना सारा रिवोल्यूशन है, मतलब जैसे आपका गोल्ड रिवोल्यूशन, राउंड रिवोल्यूशन, बहुत सारा रिवोल्यूशन है, फीस का है, ठीक है, आपका आ, बहुत सारा रिवोल्यूशन है, उससे क्वेश्चन एक पूछा जाता है, ठीक है। अलग अलग जो क्रॉप है, डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप, ठीक है, उसमें उसका एरिया क्या है, उसका प्रोडक्शन कहाँ पे होता है, प्रोडक्टिविटी कहाँ पे ज़्यादा होता है, फर्टिलाइजर कैसे सही है, कंजप्शन कहाँ पे होता है, इरिगेशन का मैनेजमेंट कैसे करें, ये सब इन छत्तीसगढ़ से रिलेटेड, ठीक है। और नेशनल और इंटरनेशनल जितना इंस्टीट्यूट है उसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, नेशनल और आपका इंटरनेशनल से। तो चलिए आगे देखते हैं। आगे जो आपका नेक्स्ट सब्जेक्ट है वो है एग्रोनॉमी, बहुत ही मेजर सब्जेक्ट है, ठीक है। इसमें से भी आपका पंद्रह क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। एग्रोनॉमिक अलग अलग पार्ट है जिसमें आपका वाटर मैनेजमेंट, वीड मैनेजमेंट अलग अलग आ जाता है, ठीक है। तो सबसे हम देखते हैं एग्रोनॉमी, जिसमें से आपका पंद्रह क्वेश्चन पूछा गया था, ये भी मैंने ऊपर में आपको बता दिया हूँ, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या क्या पढ़ना है। एक तो डेफिनेशन, एग्रोनॉमी का डेफिनेशन क्या है, उसका स्कोप क्या है एंड उसका इम्पोर्टेंट क्या है, महत्व क्या है, एंड इट्स अ रिलेशनशिप, किसका रिलेशन विथ अदर साइंस से क्या एग्रोनॉमी का रिलेशन है। एग्रो क्लाइमेटिक जोन इन इंडिया कितना है, पंद्रह है, ठीक है, उसको पढ़ना है। एंड छत्तीसगढ़ में कितना है agro climatic zone. Classification of crop, crop का classification, factor affecting of crop production, ठीक है, क्रॉप प्रोडक्शन में क्या फैक्टर इफेक्टिंग है, टिलेज क्या है, क्रॉपिंग सिस्टम कैसे है, farming system, crop rotation, crop diversification, sustainable agriculture, rainfed farming, dry farming, agronomical method of water conservation, ठीक है, कंटीजमेंट प्ला, प्लान्स फॉर, आगे देखते थोड़ा दिख नहीं रहे।
आगे है आपका कंटीजेंट प्लान्स फॉर, क्या लिखा है, aberrant weather conditions, package of practices of field crop, जितना भी फील्ड क्रॉप है उसका प्रैक्टिसेस, ठीक है, जिसमें आपको ओरिजिन पढ़ना है, ठीक है, जियोग्राफिक डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ना है, उसका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस पढ़ना है, सॉइल कैसा चाहिए उसके लिए, क्लाइमेट कैसा चाहिए, उसका रिक्वायरमेंट, ये सब आपको डिफरेंट डिफरेंट जो रिक्वायरमेंट है उसको पढ़ना है, एनपीके कैसा है, ये सब डिस उसमें पढ़ना है, उसका वैरायटी क्या है, कल्चरल प्रैक्टिसेस कैसा है उसमें करना है, यील्ड कैसे आ रहा है, फर्टिलाइज़र कैसा चाहिए, कितना कितना चाहिए, ठीक है, वीड मैनेजमेंट कैसे करें, इंसेक्ट पेस्ट एंड डिजीज़ का मैनेजमेंट कैसे करें, कौन कौन से केमिकल से करें, ये सारे आपका जितना cereals crop, rice, maize, wheat, इसके बारे में आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। जैसे ये सब आपको सीरियल्स क्रॉप में पढ़ना है, सीरियल्स में राइस, वीट, मेज, ये सब आ जाएगा। आपका पल्सेस में आ जाएगा बहुत सारा, पी आ जाएगा, ग्राम आ जाएगा, पीजन पी आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद ऑयल सीड में बहुत सारा क्रॉप पढ़ना है, इसके सारे आपका क्या क्लाइमेट, क्या सोयल, क्या इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, उसका डिस्ट्रीब्यूशन, ये सारे चीज़ पढ़ना है। मेजर फाइबर क्रॉप पढ़ना पड़ेगा आपको। उसके बाद आपका major forest crop, cash crop, ये सारे चीज़ के बारे में आपको ये सब पूरा डिस्क्राइब से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपका दूसरा हो गया एग्रोनॉमी, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे है आपका वाटर मैनेजमेंट, ठीक है। वाटर मैनेजमेंट से भी आपका 10 क्वेश्चन पूछा गया, ये भी आपका एग्रोनॉमी का ही पार्ट होता है, बट इसको अलग-अलग पार्ट्स में पूछा था। अब देखिए इसमें क्या क्या पढ़ना है, इरिगेशन पढ़ना है, डेफिनेशन उसका कैसे है, उसका ऑब्जेक्ट, उसका उद्देश्य कैसे है, वाटर रिसोर्सेज पढ़ना है, ठीक है, जैसे मेजर इरिगेशन, माइनर, आपका अलग-अलग इरिगेशन का प्रोजेक्ट है उसको पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद and irrigation development in India and Chhattisgarh, ठीक है। सोयल प्लांट वाटर रिलेशनशिप पढ़ना है कि सोयल वाटर और प्लांट में क्या रिलेशन है। Method of soil moisture estimation पढ़ना है, ठीक है। इवापो ट्रांसपिरेशन पढ़ना है। क्रॉप वाटर रिक्वायरमेंट आपको पढ़ना है, कौन कौन सा क्रॉप का अलग अलग वाटर रिक्वायरमेंट, जैसे आपका राइस का 1500 एम एम है, गन्ना का 1500 से 2500 एम एम, ये सब आपको पढ़ना है। उसे इफेक्टिव रेनफॉल पढ़ना है। शेड्यूलिंग ऑफ इरिगेशन, अलग अलग शेड्यूल है, अप्रोच है, ठीक है, क्रिटिकल अप्रोच है, अलग अलग ऐसे कई सारे अप्रोच है, उसको आपको पढ़ना है, ठीक है। सेवर अप्रोच है। उसके बाद मेथड ऑफ इरिगेशन पढ़ना है, मेजरमेंट ऑफ इरिगेशन पढ़ना है, मेजर ऑफ जो इरिगेशन मेजरमेंट है वाटर का उसको आपको पढ़ना है, ठीक है। फिर आपको इरिगेशन इफिशियंसी पढ़ना है and water use efficiency, irrigation efficiency क्या है, वाटर यूज इफिशियंसी क्या है, वाटर रिक्वायरमेंट ऑफ डिफरेंट, अलग अलग वाटर जो रिक्वायरमेंट है वो सब आपको पढ़ना है। वाटर शेड मैनेजमेंट पढ़ना है, ठीक है। वाटर शेड अलग अलग आपका उसका टाइप ही होता है, macro, sub macro, mini, micro, milli, ये सब आपको उसमें पढ़ना है, ठीक है। उसको डेफिनेशन उसका एंड कंसेप्ट पढ़ना है। Drainage important and method, drainage का इम्पोर्टेंट क्या है, उसका कौन कौन सा मेथड है, सरफेस है, सर्फ सरफेस है, सरफेस के अलग अलग आता है, सब सरफेस में अलग अलग आता है, टाइल आता है, ठीक है। ये सब आपको इसके अंदर पूरा पढ़ना है। देन आगे जो आपका सब्जेक्ट है agriculture meteorology and crop physiology, इसमें से भी दस क्वेश्चन आया था, ये भी आपका एग्रोनॉमी का ही पार्ट है, ठीक है। तो एग्रोनॉमी का अलग अलग पार्ट्स में, ठीक है, उस इसमें क्या क्या पढ़ना है, डेफिनेशन पढ़ना है, स्कोप देखना है एंड प्रैक्टिकल यूटिलिटी देखना है, एटमॉस्फेयर पढ़ना है, its composition and properties, weather and climate, global warming पढ़ना है, साइक्लोन देखना है, एंटी साइक्लोन देखना है, वेदर हजार्ड देखना है, ठीक है। ये सब आपको पूरा इसके अंदर ही स्टडी करना है, ठीक है। इसके अलावा आपका सीड फिजियोलॉजी को देखना है, फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी पढ़ना है, हार्वेस्टेबल मैच्योरिटी पढ़ना है, सीड वाइबिलिटी एंड विगर को देखना है, germination, crop water relation, transpiration, photosynthesis, respiration, plant growth regulators, C three plant, C four, साथ ही साथ सी ए एम भी लिख लेना, वो भी उससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये सब आपका आ जाएगा मेट्रोलॉजी के अंतर्गत, ठीक है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट सब्जेक्ट है आपका एंटोमोलॉजी एंड प्लांट पैथोलॉजी, बहुत इंपॉर्टेंट है सिलेबस, ठीक है। सिलेबस भले छोटा दिख रहा है बट इसके अंदर बहुत सारी चीज़ पढ़ना है। उसमें क्या पढ़ना है आपका मॉर्फोलॉजी, इंसेक्ट का मॉर्फोलॉजी कैसे है, सिस्टमेटिक्स कैसे है, उसके अंदर इकोलॉजी ऑफ इंसेक्ट, इंसेक्ट के इकोलॉजी के बारे में पढ़ना है, ठीक है। इसमें मेजर जो cereal, pulse and oil seed in Chhattisgarh, जो अपना का जो छत्तीसगढ़ में सीरियल्स होते हैं, पल्स होते हैं, वह इसके अंदर जो भी आपका इंसेक्ट होगा उसका अच्छे से स्टडी करना है, ठीक है। इसके अलावा इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट पढ़ना है एंड बेनिफिशियल इंसेक्ट, उसमें मेनली आपका लाख आ जाएगा, सिल्क वॉर्म आ जाएगा और आपका हॉनी भी, ये तीन ही आपका बेनिफिशियल है, इसी से क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके अलावा आपका क्या पढ़ना है, ग्रेन जो स्टोरेज ग्रेन पेस्ट, ठीक है, पल्स बीटल, ठीक है, आपका पोटैटो ट्यूबर मॉथ है, ये सब इसके अंदर पढ़ना है, बहुत सारा है स्टोरेज ग्रेन पेस्ट, ठीक है। एंड स्टोरेज स्ट्रक्चर, उस स्टोरेज के लिए स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, ठीक है, plant pathogens and their classification, ठीक है, ये सब सारी चीज़ आपको देखना है। इसके अलावा आपको इंट्रोडक्टरी ऑफ नेमाटोलॉजी, ठीक है, इंट्रोडक्टरी नेमाटोलॉजी का थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन देखना है, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं, बट मेरे को नहीं लगता कि एंटोमोलॉजी इस बार पूछा जाएगा आने वाले जो भी एग्जाम होंगे, क्योंकि एंटोमोलॉजी को अभी के सिलेबस से हटा दिया है, ठीक है। ये आपका फोर्थ डीन के था, अभी फिफ्थ डीन में इसको हटा दिया गया है, ठीक है। तो ये नहीं पूछा था, फिर भी आप थोड़ा बहुत उसका इंट्रोडक्शन को देख सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट सब्जेक्ट है आपका सॉइल साइंस, ठीक है। सॉइल साइंस का सिलेबस थोड़ा लंबा है, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ पढ़ना भी है, थोड़ा डीपली क्वेश्चन पूछता है इससे। इसमें क्या क्या देखना है आपको, पेडोलॉजिकल देखना है एंड इडाफोलॉजिकल देखना है, उसका कंसेप्ट क्या है, ठीक है। वेदरिंग देखना है, सॉइल फॉर्मेशन को देखना है, components of soil, soil profile, soil physical properties, soil of Chhattisgarh, Chhattisgarh में क्या क्या सोइल है, लैंड कैपेबिलिटी देखना है, उसका क्लासिफिकेशन देखना है, सॉइल वाटर रिलेशनशिप देखना है, ह्यूमस पढ़ना है, सी एन रेशियो, बहुत सारा ह्यूमस है उसके अंदर, सी एन रेशियो अलग अलग है, कई सारा है। नॉर्मल सॉइल का सी एन रेशियो क्या है, ह्यूमस का क्या है, अलग अलग जो सी एन रेशियो उसको पढ़ना है। इसेंशियल प्लांट न्यूट्रिएंट पढ़ना है, बहुत सारे आपके सत्रह है उसको पढ़ना है, उसका रोल क्या है, उसका अवेलेबल फॉर्म कौन कौन सा फॉर्म में अवेल करता है, मतलब पौधे ग्रहण करता है, उसका मोबिलिटी कैसे है, डिफिशियंसी एंड टॉक्सिसिटी देखना है, problematic soil and their management, बहुत इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक, यहाँ से क्वेश्चन पूछा ही जाता है, ठीक है। इसके अलावा आपका सॉइल फर्टिलिटी एंड प्रोडक्टिविटी, ठीक है, factor influencing fertilizer, use of efficiency, different type of manure and fertilizer, ठीक है। थोड़ा मैं स्पीड से पढ़ते जा रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सिलेबस लंबा है, ठीक है, उतना समझाने का भी टाइम नहीं है कि इसके अंदर क्या क्या और पढ़ना है, ठीक है। ये जो नॉर्मली जो सिलेबस था उसी को मैंने अच्छे से टाइपिंग किया, बहुत ही मेहनत लगा है, उसके बाद ही बना है, ठीक है। तो एक लाइक ज़रूर बनता है, ठीक। तो चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है आपका जेनेटिक्स, ठीक है, जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग, ठीक है। मेंडल्स के law of inheritance and expansion to the law, types of gene action, ठीक है। मल्टीपल एलील क्या है, pleiotropy, पेने, penetrance and expressively, cytoplasmic inheritance, mutation, concept of DNA and RNA, RNA DNA का concept, classification of plant, botanical description, floral biology, ठीक है, emasculation, pollination techniques, mode of reproduction, mode of pollination, hybridization, heterosis, mutation breeding, introduction, ठीक है, एंड इम्पोर्टेंस।
ठीक है, तो इसमें अब और देखना है आपका introduction and importance of seed production, character of good quality seeds, different classes of seed, अलग अलग जो पांच टाइप का सीड का उसको देखना है, एंड सीड इन्फोर्स लॉ। तो इतना सारा जो चीज़ है आपको किसमें देखना है, प्लांट ब्रीडिंग में देखना है। ठीक है, आगे देखते हैं। नेक्स्ट सब्जेक्ट है आपका extension education and agriculture extension. इसमें आपका एक्सटेंशन एजुकेशन का मीनिंग क्या है, उसका डेफिनेशन क्या है, उसका स्कोप क्या है, इम्पोर्टेंस देखना है, उसमें सोशल स्ट्रेटिफिकेशन देखना है, सोशल वैल्यू देखना है, and attitudes in agriculture extension, difference between community development and extension education. ठीक है, ये सारी चीज़ इसके अंदर देखना है। देन इसके आगे आपको एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम, बहुत सारे प्रोग्राम हैं उस सबको आपको देखना है, कम्युनिकेशन के बारे में देखना है। तो ये थोड़ा छोटा सिलेबस है आपका एक्सटेंशन। ठीक है, तो आगे देखते हैं। आगे है आपका इकोनॉमी, सबसे छोटा सिलेबस है। ठीक है, इसका मीनिंग देखना है, डेफिनेशन देखना है, डिविजन देखना है ऑफ इकोनॉमिक्स। ठीक है, एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स देखना है, meaning, definition, basic concept, principle of demand and supply. ठीक है, production economics and farm management, सबसे छोटा सिलेबस इकोनॉमिक्स का। ठीक है, बट क्वेश्चन बहुत ही टॉप पूछा गया था यहाँ से। ठीक है, देखने में छोटा सिलेबस है। ठीक, आगे देखते हैं। आगे आपका जो है basic concept of livestock. ठीक है, जो लाइव स्टॉक का बेसिक कंसेप्ट और पीसी कल्चर, इसमें से एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया था और सिलेबस में आपका ऐसे ही दिया था। ठीक है, आप में इस, इसके अंदर कोई भी ऐसा स्पेसिफिक पॉइंट नहीं दिया था कि इसके अंदर से ही पूछा जाएगा, और इसमें से क्वेश्चन भी पूछा नहीं गया था। ठीक है, आगे देखते हैं। देन नेक्स्ट आपका हॉर्टिकल्चर है। ठीक है, बहुत ही लंबा सिलेबस है। ठीक है, इसलिए एकदम छोटा छोटा दिख रहा है। ठीक है, दिखने में दिक्कत तो नहीं होना चाहिए क्योंकि पूरा एकदम स्लाइड में लिखा हुआ है। ठीक है, इसमें हॉर्टिकल्चर में बहुत डीपली, ठीक है, डेफिनेशन देखना है उसका, इम्पोर्टेंस ऑफ हॉर्टिकल्चर क्या महत्व है, डिवीजन देखना है हॉर्टिकल्चर का, पैकेज एंड रिकल प्रैक्टिसेस, ओरिजिन देखना है, क्लाइमेट देखना है, इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस, सोयल देखना है, वैरायटी देखना है, अलग हल बहुत सारा क्रॉप है हॉर्टिकल्चर, सबका वैरायटी, वाटर मैनेजमेंट उसका, फर्टिलाइजर कैसे, वीड का मैनेजमेंट, ठीक है, डिजीज, इंसेक्ट, ये सारे चीज़ का मैनेजमेंट देखना है। यील्ड देखना है फ्रूट क्रॉप का, कौन सा क्रॉप में कैसा यील्ड आ रहा है, प्लांटेशन क्रॉप का देखना है, वेजिटेबल क्रॉप का देखना है, रूट्स क्रॉप का देखना है, ट्यूबर क्रॉप, ठीक है, इसमें बस ट्यूबर लिखा है, इसके अंदर बहुत सारा ट्यूबर क्रॉप आएगा, रूट क्रॉप तो बहुत सारे रूट क्रॉप आ जाएगा, वेजिटेबल में सारे वेजिटेबल आ जाएगा, ये सब इसके अंदर पढ़ना है। ठीक है, पेरेनियल वेजिटेबल पढ़ना है, फ्लावर्स पढ़ना है, एरोमेटिक एंड मेडिसिनल प्लांट पढ़ना है, विथ reference to Chhattisgarh, ठीक है। Protected cultivation and post harvest technology of horticulture crop, principle and method of training and pruning of fruit crop, type and use of growth regulator, ठीक है, in aromatic and medicinal plant with refer Chhattisgarh, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देन आगे प्रिंसिपल एंड मेथड ट्रेनिंग हो गया ना, हाँ, यू, उसके बाद आपका training, pruning, fruit crop types, use of growth regulator in horticulture, ठीक है। उसके बाद आपका ऑर्नामेंटल गार्डन, ठीक है, रिजुवे-, rejuvenation of old orchard, cropping system, intercropping, ठीक है। उसके बाद multi tier cropping, mulching, concept of seed production and plant propagation methods and their merits and demerits, उसका लाभ हानि को देखना है। नर्सरी टेक्निक्स, ठीक है, एपोमिक्सिस, ठीक है, propagation structure, principle of landscape, उसके बाद आपका गार्डनिंग एंड ऑर्चर्ड मैनेजमेंट, ठीक है। इसके अलावा देखना है आपको importance of water management in horticultural crop, irrigation scheduling, इसमें भी पढ़ना है irrigation scheduling, method of irrigation, irrigation management in different type of soil, water management, ठीक है। इसके अलावा आपको हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स, ये सारे water requirement of horticulture crop आपको देखना है। तो इसका सिलेबस बहुत बड़ा है, ठीक है, आपको दिखने में शायद छोटा दिख रहा है बट इसके अंदर इतना सारे चीज़ पढ़ना है कि बोली ही मत, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट सब्जेक्ट है आपका बायोकेमिस्ट्री, ठीक है, क्या पढ़ना है, बायोकेमिस्ट्री। इसमें ना कुछ आपका जो जेनेटिक्स एंड प्लांट उसका टॉपिक को इसमें डाला गया था, ठीक है। अब जैसे डाला गया था मैंने वैसे ही इसको कॉपी करके इसमें पेस्ट कर दिया था, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या क्या कुछ पॉइंट आपका जेनेटिक प्लांट ब्रीडिंग से है, जैसे introduction and importance, nature of genetic material, nucleic, ये सब आपका उसी का पार्ट है बट इसमें डाला गया था, कोई दिक्कत नहीं है, पढ़ना तो है ही। एसिड, डीएनए रिप्लिकेशन, उसके अलावा आपका sex determination, linkage, mapping, chromosome, heredity, ठीक है, डिफेक्ट्स, म्यूटेशन, प्लांट सेल, ठीक है, ये आपका जो प्लांट ब्रीडिंग का ही टॉपिक इसमें डाल दिया था। आप क्या कर सकते हैं, अब डाल दिया गया सिलेबस में। आगे देखते हैं, आगे आपका बायोकेमिस्ट्री, ठीक है, मेटाबॉलिज्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट, ये सब आपका बायोकेमिस्ट्री का टॉपिक है। लिपिड्स है, प्रोटीन्स है, एंजाइम है एंड विटामिन्स, ठीक है। Biosynthesis, metabolism, introduction of, uh, terpenoids, alkaloids, ठीक है, phenolics and their application in food and देन नेक्स्ट सब्जेक्ट है आपका एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। तो इसमें क्या क्या देखना है आपको, सर्वेइंग देखना है एंड लेवलिंग, ठीक है, टाइप्स उसका कैसे टाइप है, equipments and methods, irrigation classification देखना है और project, water resource, water lifting device, ठीक है। इसके अलावा irrigation, measurement, instrument, soil erosion and their types, ठीक है, and engineering control measures, equipments and machines, tillage, interculture, plant protection, ठीक है। इसके अलावा, ठीक है, इसके अलावा आपको देखना है harvesting, land development and soil conservation, post harvest management for agriculture and horticultural produce, ठीक है। ये सब आपका इंजीनियरिंग का पार्ट्स में आ जाता है, ठीक है। ये पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी का इंजीनियरिंग का एक सब्जेक्ट ही रहता है, ठीक है। तो इससे भी आपका क्वेश्चन पूछा जाता है। तो लगभग आपका कितना सब्जेक्ट हो गया, थर्टीन सब्जेक्ट है, उसमें से क्वेश्चन पूछा गया था और आपका टोटल क्वेश्चन था वन फिफ्टी, ठीक है। सारी चीज़ मैंने ऊपर में बता दिया हूँ। आई होप कि आज के वीडियो से आपको बहुत सारे जानकारी मिला है और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक करना, जिससे मेरी इसी तरह के आने वाले हर हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलता है इसी तरह एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।